पल पल दिल के पास हम रहते हैं हाँ जी सनीपा जी आप हमारे दिल में रहते हैं हलो दोस्तों मेरा नाम साहिल आप मेरा चैनल अमेजिंग आज स्टूडियो देख रहे हो ये रिव्यू है पल पल दिल के पास जो सनीपा जी ने ट्रेक करिया है और करनन दियौल जी ने इस फिल्म के अंदर एक्टिंग और सहर ने अपनी एक्टिंग का सिकह जमा LI आ है सनीपा जी एक फिल्म थी सनीपा जी कि ये धाई किलो का हाथ है जब ये किसी पर पढ़ता है वो रहता नहीं आई उड़ जाता है तो सनीपा जी तुसी कैमेरे के पिछे बहुत अच्छा रूल निबा रहे हो ये फिलम पलपल दिल के पास सुपरिट सर करन की एक्टिंग और सहरा की एक्टिंग जबर दस्त सहर की और देविव दुनों का हो रहा है हिट जोड़ी आ रही है क्योंकि दर्मिंदर जी ने तो पैसा लगाना था पैसा लगा दिया है और सनीपा जी ने अपना ड्रेक्शन करनी देए ड्रेक्शन कर दिया है इस फिलम के अंदर जितना भी इन्होंने गाने हैं अच्छे हैं स्टोरी है अच्छी है सब चीज अच्छी है सनीपा जी ने कानी जब सुनी होंगी तो उनना बहुत च्छी लगी और पल पल दिल के पास यह एक सौंग है जो दर्मिंदर जी का सौंग है पल पल दिल के पास सारा ने बहुत चेक्टिंग करी है इसके अंदर लब स्टोरी है मतलब की रोमैस है सब कुछ है एक्षेन है आप फिल्म फैमली मूवी है फैमली जाकर मूवी देखें सारी फीलम फैमली की है और डेब्ड़ Cash में करन की और सारा की और बहूत ओस्व मोवी है जो वहा की वादियां, जो वहा का कल्चर कुलो मनाली का वो बहुत अच्छा दिखाये गए है मनाली शोट बहुत छिर्ड दिए गए है देब भूमी की एमाया बूल जात सब क्या खोया क्या पाया आधा वीज आदा है यहाँ जीना वरस आदा है यहाँ मनाली कल्चर बहुत जवर्दास दिया गए है अग्याँ लड़का होता है मनाली रहता है और लडगी दिली रहती है आरे सारे बहते आरे सारे कहते है हो जा आबारा लम हे लडकर छीने तंब भर भर कर छीने आए Mr. Saigun, thank you for the most amazing week of my life I'm sure अगर तुम्हारी कोई गर्फरेंड होगी she must be so worried मेरी कोई गर्फरेंड नहीं है I love you कुछ चीजे होती है जो हुमें छू जाती है स्टोरी बहुत ची थीन मैंने बनने आपको पैली बता दी और मैं पांसे पांस्टार दे रहा हूं और इस फिल्म को आप देखिए और आप इन वादियों का मज़ा ले लीजिए जो सनी बाजी ने शूट की हुई है आप फिल्म जाए देखिए और रिव्यू अच्छे दीजिए और कमेंट कीजिए गुल लक सनी बाजी बेस्ट ओफ लक और आपकी दूसरी फिल्म थी चैनल स्क्राइब और लाइक और कमेंट जरूर करना के आपको ये वीडियो कैसी लगी है और आपको ये फिल्म कैसी लग रही है आपने जरूर बताना है फिल्म जाकर देखिए दन्यवाद आपका साहिल अमेजिंग आर्ट स्टूडियो दन्यवाद